दोस्तों, इस वक्त मैं खड़ा हूँ Jaipur शहर के अंदर और Jaipur में आया हूँ मैं Canon Image Square में। और ये आप जैसा कि जानते हैं वर्जन फोर स्टोर है, यानी कि बहुत ही बड़ा canon का स्टोर है। यहाँ सब कुछ आपको canon का मिलेगा। But I am very excited today क्योंकि आप मेरे हाथ में दिख रहे हैं इस वक्त Canon E O S R eight finally मेरे हाथ में आ गया है। तो आज इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे canon r8 किन लोगों के लिए बनाया गया है, क्या है इसके खास फीचर्स और क्या है इसके कॉन्स, यानी कि प्रोज एंड कॉन्स दोनों के बारे में बात करेंगे। इसकी इमेज क्वालिटी देखेंगे, इसकी वीडियो क्वालिटी भी देखेंगे और एंड में मेरे क्या थॉट्स हैं इस कैमरा के बारे में वो सारे मैं शेयर करने वाला हूँ, क्योंकि बहुत लोगों ने मुझे कहा था कि सर आप इस कैमरा के ऊपर वीडियो बनाइए, तो इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिए। Welcome back to my channel friends, this is Maneesh Saxena, let's get started. अब दोस्तों सबसे पहले बात करूंगा एक माइनस पॉइंट की। जैसे ही मैंने इस कैमरा के हाथ लगाए, यानी कि इसको खोला मैंने सेंसर चेक करने के लिए, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कोई भी जो है कर्टन नहीं है। जैसा कि Canon R six Mark two में कर्टन आता है, इसके अंदर वो चीज़ मिसिंग है जो मुझे थोड़ी सी ख़राब लगी। तो इस बात को आप ध्यान रखिए कि यहाँ पर कोई भी सेंसर का प्रोटेक्शन नहीं है। अब बात करते हैं बहुत ही अच्छी बात की जो मैंने इसमें नोट की, वो है दोस्तों कि ये आप जो मेरे हाथ में देखिए इस वक्त कैमरा देख रहे हैं आर एट। अब जो आर एट कैमरा है इसके अंदर आपको सेम सेंसर मिल रहा है जो Canon R six Mark two के अंदर है, सेम कलर साइंस मिल रही है, सेम मेगापिक्सल्स यानी कि 24.2 मेगापिक्सल का कैमरा मिल रहा है। और सबसे बड़ी बात है कि आपको सेम ऑटो फोकसिंग सिस्टम मिल रहा है जो कि Canon R six Mark two का है। तो आप ये जो तीन बड़े मेजर पॉइंट्स होते हैं किसी भी फोटोग्राफर के लिए, वो आपको आर एट बॉडी में मिल रहे हैं, जो कि बहुत ही कमाल का एडवांटेज मुझे लगा। क्योंकि कई बार क्या होता है कि कई फोटोग्राफर्स उनका बजट नहीं होता कि वो आर सिक्स मार्क टू खरीदें, तो उनके लिए जो है ये सारे features R six mark two के जो मेजर फीचर्स हैं वो सब आपको आर एट के अंदर मिल रहे हैं। That is a very big advantage. अब बात करते हैं इसके दूसरे सबसे बड़े एडवांटेज के, वो है दोस्तों इसका प्राइस। अब जहां तक प्राइस की बात है तो मैं यहाँ पे canon एक्सपर्ट को ही बुलाना चाहूँगा जो स्टोर में ही है। सो मुकेश जी प्लीज़ एक मिनट के लिए आएंगे। सो मुकेश जी बताइए, आपके पास फाइनली canon r8 आ चुका है, किस प्राइस के अंदर आप अभी आप इसे सेल कर रहे हो?
यस सर। सर बॉडी की बात करते हैं तो बॉडी की एम आर पी एक लाख बयालीस हज़ार नौ सौ पचानवे है।
ओके
बेस्ट प्राइस हम एक छत्तीस के आसपास दे रहे हैं।
ओके, और विद किट लेंस अगर लेंगे तो ये
आ, किट के साथ लेते हैं, एम आर पी है एक इकसठ नौ सौ पचानवे, बेस्ट प्राइस आपको वन फिफ्टी फोर के आसपास पड़ेगा।
ओके, ये जो है ट्वेंटी फोर टू फिफ्टी, ये आप देख पा रहे हैं, ये किट लेंस जो है इसका साथ में आपको मिल रहा है।
या
तो दोस्तों यहाँ पर जो प्राइस का एक बहुत बड़ा एडवांटेज है, क्योंकि canon r8 है जैसे कि आप जानते हैं एक फुल फ्रेम कैमरा है, और जैसा मैंने अभी आपको बताया कि Canon R six Mark two की कलर साइंस सेम आपको मिल रही है, सेम इसके सेम सेंसर मिल रहा है, सेम ऑटो फोकसिंग सिस्टम मिल रहा है, तो यहाँ पे प्राइस भी बहुत बड़ा एडवांटेज हो जाता है। अब बात करें अगर इसकी ग्रिप की, तो मुझे ग्रिप इसकी काफ़ी अच्छी लगी दोस्तों, लेकिन इसका जो साइज़ है वो बहुत ही लाइट वेट है। चार सौ इकसठ ग्राम की ये कैमरा बॉडी है विद बैटरी के साथ, सो काफ़ी लाइट वेट है कैमरा, ये चीज़ काफ़ी अच्छी लगी। बट यहाँ पर मुझे एक चीज़ थोड़ी सी फील हुई, अच्छी ग्रिप होने के बावजूद भी जो है इसका जो साइज़ है as compare to Canon R six mark two वो थोड़ा सा मुझे छोटा लगा और जो इतना स्टडी नहीं पकड़ने में अगर मैं बड़ा लेंस लगाऊंगा तो शायद मुझे थोड़ा सा प्रॉब्लम हो, तो इट्स नॉट दैट स्टडी जैसा कि Canon R six mark two है। बट अगेन ठीक है, आपको जो प्राइस में मिल रहा है उसके हिसाब से मैं कहूँगा कि बहुत ही अच्छी बॉडी को डिज़ाइन किया है। एक माइनस पॉइंट मुझे लगा इसके अंदर, यहाँ पर जो है आप देख रहे हो ऑटो फोकस वाली जॉयस्टिक है वो मिसिंग है, जैसे कि Canon R six mark two में तो आर एट के अंदर वो मिसिंग है, तो इस बात का आप ध्यान रखिए। बट अगेन ये फीचर होता तो अच्छा रहता, बट अगेन कुछ तो डिफरेंस रखना था आर सिक्स मार्क टू और आर एट के बीच में, तो यहाँ पर ऑटो फोकस जॉयस्टिक मिसिंग है। यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ आपको मिल जाता है एक माइक्रो HDMI आउटपुट। अगर ये थोड़ा बड़ा कर देते, थोड़ा चेंज लाते, क्योंकि नया कैमरा लॉन्च किया तो और भी अच्छा होता, बट जो है वो तो है ही यहाँ पर जिस तरह से भी दिया हुआ है, सो उसके साथ ही आपको खुश रहना पड़ेगा। और एक चीज़ मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा, देखिए व्लॉगर्स के लिए यहाँ पर आपको मिल जाता है फ्लिप आउट स्क्रीन, तो अगर आप सोलो शूटर हैं तो आसानी से इसमें शूट कर पाएंगे। अब बात करें दोस्तों यहाँ पर इसके डिज़ाइन की, तो काफ़ी अच्छे से इसको डिज़ाइन किया गया है, सारे बटन्स जो हैं बहुत ही अच्छे से प्लेस किए हैं। चलिए अब करते हैं इसका इमेज क्वालिटी का टेस्ट, देखते हैं Canon r8 से हमें किस तरह की फोटोज़ मिल रही है, इसकी क्वालिटी कैसे निकल के आती है। अब यहाँ पर जैसे मैंने फोकस किया तो दोस्तों कमाल का ऑटो फोकस है, ये मुझे बहुत ही इंप्रेसिव लगा कि यार फोकस एक झटके में लॉक हो गया। लेते हैं पिक्चर, तो एक मैंने पिक्चर लिया यहाँ पर और अब मैं यहाँ पे फोकस कर रहा हूँ। जैसे मैंने स्क्रीन पर टच किया, अब देखो फोकस एक सेकंड के अंदर फोकस होता है दोस्तों, मुझे ये चीज़ बहुत ही अच्छी लगी। तो ये पिक्चर हमने एक लिया। चलिए अब यहाँ पे एक canon एक्सपर्ट और उनका फोटो लेते हैं। यहाँ पर देखिए एक बार, हाँ वेरी नाइस। तो मैंने देखिए फोकस एकदम आईज पे किया और बिल्कुल फोकस आसानी से लॉक हो गया है। तो आप पिक्चर देख पा रहे हैं यहाँ पर। मुझे इसके जो कलर्स है दोस्तों वो बहुत ही नेचुरल, बहुत ही फैंटास्टिक लगे। Colour science is super friends, auto focusing is super, same जैसा होता है R six mark two, mark two की तरह ही है। तो यहाँ पर आपको कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अब बात करते हैं दोस्तों Canon r8 की वीडियो कैपेबिलिटीज़ की, तो यहाँ पर कमाल की वीडियो कैपेबिलिटीज़ आपको इस कैमरा में मिल रही है इस प्राइस पॉइंट पे। यहाँ पर आप आसानी से फोर के सिक्सटी पी शूट कर पाओगे विदाउट एनी क्रोप। तो ये चीज़ मुझे बहुत ही अच्छी लगी। अगर आप एक सीरियस वीडियोग्राफर हैं, एक अच्छी कंटेंट वाली फिल्म्स बनाते हैं, वेडिंग फिल्म शूट करते हैं, प्री वेडिंग के वीडियोस बनाते हैं, तो भैया बहुत ही बढ़िया कैमरा रहेगा। फोर के सिक्सटी पे विदाउट क्रॉप मिल रहा है। अगर बात करें कोडेक्स की, तो यहाँ पर आप 8 बिट 10 बिट दोनों पे इसमें आसानी से शूट कर पाओगे। तो ये चीज़ें मुझे काफ़ी अच्छी लगी। चलते लेते हैं लेते हैं जल्दी से इसका हम एक फुटेज और चेक करते हैं इसका ऑटो फोकसिंग किस तरह से काम करता है, किस तरह से वीडियो फुटेज जो है फाइनली दिखाई देती है। चलिए अब करते हैं इसका वीडियो फुटेज का टेस्ट। और देखिए मैं भी शूट कर रहा हूँ four K sixty, four K fifty P के ऊपर, और यहाँ पर आप देखिए आपको फुटेज किस तरह से नज़र आ रही है, कलर्स आपको कैसे लग रहे हैं। मुझे कलर साइंस में तो बहुत ही बढ़िया कैमरा लगा, चाहे वीडियो हो चाहे आपका photography हो, बहुत ही बेहतरीन कलर के साथ में आपको ये देता है। अब यहाँ पर एक माइनस पॉइंट लगा दोस्तों, इसके अंदर जो है इन बॉडी इमेज स्टेबलाइजेशन नहीं है, तो वो एक थोड़ा सा मुझे एक माइनस पॉइंट लगा। अगर आप हैंडल शूट कर रहे हो तो थोड़ा सा दिक्कत आ सकता है।
But you can use gimbal. अब दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे हो मैं कर रहा हूँ इससे व्लॉग और मैंने फ्लिप आउट स्क्रीन को अपनी तरफ कर लिया। तो व्लॉगर्स के लिए कैमरा बहुत अच्छा है। आपको इसकी व्लॉगिंग की फुटेज कैसी लग रही है मुझे कमेंट करके बताना। मैंने अभी फिलहाल आपको सैंपल दिखाने के लिए व्लॉग बना रहा हूँ यहाँ पर और मैं बात कर रहा हूँ देखिए लेंस पे तो twenty four, twenty four to fifty M M का लेंस इस पर लगाया हुआ है। तो आप अच्छे लेंस अगर यूज़ करेंगे इसके साथ में तो और भी आपको बेहतरीन फुटेज मिलेगी। यहाँ पर फिलहाल किट लेंस के साथ में आपको इसका ओवरऑल मेरा व्लॉग वाला फुटेज कैसा लग रहा है कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो अभी जब मैं दोस्तों व्लॉगिंग कर रहा था तो सबसे अच्छी चीज़ मुझे लगी इसका डुअल ऑटो फोकस सिस्टम बहुत ही कमाल का है। मैं जैसे जैसे अपने फेस को हिला रहा था, यहाँ वहाँ जा रहा था, फोकस मुझे बहुत ही आसानी से ट्रैक कर रहा था। तो अगर आप एक व्लॉगर हैं, सोलो कंटेंट क्रिएटर हैं, तो आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं, उसके लिए बहुत ही बढ़िया कैमरा है। अब बात करते हैं कुछ और कॉन्स की। अब सबसे पहली चीज़ जो मैंने नोट की दोस्तों वो है कि मैं आज इस पर जब दिन भर इसको ट्राई किया तो यहाँ मैंने देखा इसका जो बैटरी लाइफ है वो थोड़ा मुझे पुअर लगा और बैटरी भी इसमें थोड़ी स्मॉल है, यानी कि इसमें एल पी सेवनटीन बैटरी है। अगर ये Canon R six mark two वाली बैटरी डालते हैं तो ज़्यादा अच्छा रहता, बट ठीक है अभी जो प्राइस के अंदर आपको मिल रहा है। बट यहाँ पर पर्सनली मुझे बैटरी लाइफ थोड़ी पुअर लगी। ओवरऑल जब मैंने फोटोज़ खींचे तो यहाँ कुछ कुछ मुझे 280 शॉट्स मिल गए एक बैटरी के अंदर। लेकिन अगर आप पूरा दिन आपको शूट करना है इसके ऊपर तो आप एक बैटरी या दो बैटरी आप एक्स्ट्रा ज़रूर खरीदिएगा, वो मैं आपको पर्सनली एडवाइस कर रहा हूँ। दूसरी चीज़ जो मुझे थोड़ी सी इसके अंदर अच्छी नहीं लगी वो लगी दोस्तों इसके अंदर आपको मिल रहा है सिंगल कार्ड स्लॉट। वैसे मैं पर्सनली शूट करता हूँ, मेरे लिए सिंगल कार्ड स्लॉट काफ़ी होता है, बट बहुत सारे वेडिंग फोटोग्राफर्स हैं जो लोग को चाहिए होता है कि भाई डबल डुअल कार्ड स्लॉट मिल जाए जहाँ पर दो कार्ड के ऊपर साइमल्टेनियसली रिकॉर्डिंग कर सके इनकेस एक कार्ड फेल हो जाता है तो। हालांकि ऐसा बहुत कम होता है, बट फिर भी एक अगर डुअल कार्ड स्लॉट होता तो थोड़ा बेटर रहता, बट यहाँ पर आपको सिंगल कार्ड स्लॉट ही मिल रहा है, तो ये थोड़ा सा मुझे एक नेगेटिव पॉइंट लगा इसके अंदर। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर एक थोड़ा सा मुझे जो इसका रेजोल्यूशन है वो as compare to Canon R six mark two जो है वो थोड़ा सा कम लगा। तो यहाँ पर अगर ई वी एफ का रेजोल्यूशन थोड़ा ज़्यादा मिलता तो और हम बेटर तरीके से जो है अपने व्यू फाइंडर के अंदर देख पाते। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो मुझे थोड़ी सी नेगेटिव लगी। अपार्ट फ्रॉम that ये कैमरा बहुत ही फैंटास्टिक है। अब कोई भी इंसान अगर कैमरा खरीदता है तो उसके दो मेन रीज़न होते हैं कि एक तो इमेज क्वालिटी उसे अच्छी मिले, वीडियो क्वालिटी उसे अच्छी मिले। तो ये दोनों चीज़ें आपको Canon R8 में मिल रही हैं। अब ये कैमरा किन लोगों के लिए है, तो मेरे हिसाब से दोस्तों ये कैमरा उन लोगों के लिए है जिनका budget Canon R six mark two का नहीं है, लेकिन अगर उनको सेम कलर साइंस चाहिए, सेम आपको सेंसर की परफॉर्मेंस चाहिए, सेम ऑटो फोकसिंग सिस्टम चाहिए, तो वो सब आपको Canon R8 में मिल रहा है। अब सारे फीचर्स तो जैसा मैंने बताया इसमें ऑटो फोकस वाली जॉयस्टिक मिसिंग है तो वो Canon R six mark two में ही मिलेगी। तो अगर आपका बजट कम है, आप व्लॉगर हैं, आप कंटेंट क्रिएट करते हैं, आप प्री वेडिंग शूट्स करते हैं, वेडिंग photography करते हैं, एक आपको फुल फ्रेम कैमरा चाहिए, एक सही प्राइस में चाहिए, तो I think Canon R R eight जो है वो वहाँ पर एकदम फिट बैठता है। आप लोगों को इसके फीचर्स कैसे लगे, आपको इसकी कलर साइंस कैसी लगी, जो भी मैंने आज शूट करके दिखाया। हालांकि ये बहुत ही डिटेल रिव्यू नहीं है, लेकिन जो मेजर पॉइंट्स है वो मैंने सब आपको अभी आज इस वीडियो में बता दिए हैं। अब कुछ दिनों के बाद जो है मैं इसका आर सिक्स मार्क टू के साथ कंपैरिजन वाला वीडियो भी लेके आने वाला हूँ, जहाँ पे हम एक अच्छा लेंस लगा के जो है दोनों कैमरा को कंपेयर भी करेंगे ताकि आपको और भी क्लैरिटी आ सके। आपके Canon R8 के बारे में क्या विचार है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
अब ये जो कैमरा है दोस्तों, मुझे canon Jaipur का जो ऐसा बताया, Canon Image Square Jaipur का, वहाँ उनके उनके शोरूम में ही मैं, उनके आउटलेट में ही मैं शूट कर रहा हूँ। तो इनका जो Instagram आईडी है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में लगा दिया है, तो इससे रिलेटेड कोई भी इंक्वायरी आपको करनी है तो आप वहाँ पे उन्हें मैसेज कर सकते हैं, वो डेफिनेटली आपको अटेंड करेंगे। हो सकता है शायद अगर आप बोलेंगे आप हमारा वीडियो देख के आए तो शायद थोड़ा बहुत डिस्काउंट आपको और इसमें मिल जाए, तो वो आप थोड़ा सा पुश करेंगे तो वो दे देंगे, क्योंकि यहाँ पे मैंने उनके साथ काफ़ी सारे वीडियोस पहले भी बनाए हैं। They are very good people and if you need any technical assistance तो आप स्टोर को विजिट कर सकते हैं, और जो लोग Jaipur में नहीं रहते हैं, बाहर के हैं, वो आप उन्हें डीएम करके उनके साथ बात कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही रखते हैं दोस्तों, जल्दी मिलते हैं फिर नए वीडियो के साथ। Thanks for watching.